चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आज हम पहाड़ी कोरवा के बारे में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आप इनका निवास क्षेत्र देखिए। इनका जो निवास क्षेत्र है ये भी मैं जो आपको करा रही हूँ, सबसे पहले हम विशेष पिछड़ी जनजातियों को कवर करेंगे, उसके बाद हम सीक्वेंस वाइज पढ़ेंगे, यानी कि जो नॉर्थ chhattisgarh, उत्तर chhattisgarh की जनजातियाँ हैं पहले उनको कवर करेंगे, फिर उसके बाद जो मध्य chhattisgarh और उसके बाद फिर दक्षिण chhattisgarh. इस प्रकार से हम जनजातियों को कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप पहाड़ी कोरवा के बारे में देखिए कि इनका मुख्यतः निवास कहाँ है। इनका जो मुख्यतः निवास है ये कोरबा जिला और कोरबा के अलावा यहाँ सरगुजा जिला में ये मुख्यतः पाए जाते हैं। तो ये चीज़ आप अच्छे से याद रखिएगा। इन दोनों जिला के अलावा ये कुछ पोर्शन जो बल, बलरामपुर है, बलरामपुर के अलावा जशपुर, वहाँ पर भी पाए जाते हैं। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा, मेनली इन दोनों ज़िलों में पाए जाते हैं, उसके अलावा बलरामपुर और जशपुर में भी पाए जाते हैं। कहा जाता है कि कोरबा क्षेत्र का नाम भी ये कोरबा के कारण ही पड़ा है, क्योंकि कोरबा जनजाति वाले यहाँ काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। उसके अलावा इनका अगर आप प्रकार देखेंगे तो ये इनकी दो उप प्रजातियाँ हैं, ठीक है। पहाड़ी कोरवा कहते हैं और उसके अलावा दिहाड़ी कोरवा, जो आप बार बार पहाड़ी कोरवा सुन रहे हैं वो यही पहाड़ी कोरवा है। दिहाड़ी कोरवा ऐसे कोरवा लोगों को बोलते हैं जो कि मैदानी क्षेत्रों में निवास करते हैं, तो उनको क्या कहते हैं, दिहाड़ी कोरवा। उसके अलावा पहाड़ी कोरवा किसको कहते हैं, जो कि पहाड़ी क्षेत्र में निवास करते हैं। तो ये चीज़ भी इनके बारे में याद रखिएगा, साथ साथ में नोट करते जाइए या फिर टेलीग्राम से आप डाउनलोड करके लिख लीजिएगा बाद में। उसके बाद इनके जो भगवान होते हैं यानी कि देवी देवता होते हैं, ये कौन होते हैं, कौन है, ये किसको मानते हैं, ये खुड़िया रानी को मानते हैं। मैंने आपको कैसे याद करवाया है, सारी चीज़ें मैंने पहले ही याद करवा दी है ताकि आप रिलेट कर पाएंगे आसानी से। खुड़िया मैंने ऐसे कहा था कि जहाँ पर भी कोरवा आता है तो यानी कि कार, ठीक है, लड़के होते हैं उनको खेलने के लिए कार दी जाती है, लड़कियाँ होती हैं उनको गुड़िया दी जाती है जनरली। तो ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। उसके अलावा इनका जो पेय पदार्थ है वो क्या है, इनका पेय पदार्थ है हड़िया। साथ साथ में आप लोगों का भी रिवीजन होता जाएगा, ठीक है, आपको पता चलेगा आपको याद है कि नहीं है। हड़िया जो है ये चावल से बनाया जाता है, ठीक है। तो जैसे कभी अगर भूल गए, कंफ्यूज हो गए, तो ऐसे करके आप याद रख सकते हैं कि जैसे देखिए को रवा, रवा आ रहा है, रवा, ठीक है, रवा इडली सांभर होता है ना, रवा डोसा, तो वैसे ही हड़िया भी चावल से बनाया जाता है। और chhattisgarh में चावल का आटा आटा तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, चीला वगैरह सब इसी से बनाया जाता है। तो वैसे सोच सकते हैं रवा चावल, ये हड़िया भी चावल से बनाया जाता है। उसके अलावा यहाँ पर इनके में एक ट्रेडिशन है, एक प्रथा है, जिसमें कि बॉडी में क्या है, आग से मार्क बनाया जाता है, निशान बनाए जाते हैं, जिसको कि दरहा कहा जाता है। तो आपको पूछा जा सकता है कि ये जो दरहा है वो कौन से जनजाति से संबंधित है, या फिर ये जो है ये किस जनजाति में आग से निशान बनाया जाता है उसको ये कह, कहते हैं, ठीक है। जैसे जो लड़के होते हैं उसमें दस से पंद्रह निशान जैसे ही वो पाँच वर्ष की आयु के होते हैं कर दिया जाता है। तो इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है। दरहा इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं कि जैसे कोरवा से मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कार आपको याद रखना है, ठीक है। अगर आपके पास कार है तो आप दर दर भटक सकते हैं, कहने का सेंस आप एक जगह से दूसरे जगह घूमने जा सकते हैं। तो दरहा को आप ऐसे याद रख सकते हैं। उसके अलावा फिर इनकी आप कृषि को देखिए, कृषि को कैसे याद रखेंगे, इनकी जो स्थानांतरित कृषि होती है उसको देवारी कहते हैं। तो उसको आप कैसे याद रखेंगे, इसको मैंने ऐसे बोला था आपको याद रखने के लिए कि देवारी से मान लीजिए देवी, तो अधिकतर पहाड़ों पर ही देवी देवता का देखेंगे तो जैसे बमलेश्वरी माता हो गए, डोंगरगढ़ हो गया, अधिकतर जगह ऐसे पहाड़ों पर ही होता है। तो ऐसे करके आप ये याद रख सकते हैं। उसके अलावा इनका अगर आप लोक नृत्य देखेंगे तो दमनच नृत्य इनका बहुत फेमस है, ठीक है। और इसको अगर आप जानते होंगे तो इनको, इसको सबसे भयानक नृत्य कहा जाता है। ये आप कैसे याद रखेंगे, तो सोच लीजिएगा इतना दम लगा करके नाच दे रहे हैं कि लोग देखकर डर जा रहे हैं, इसलिए इसको भयानक नृत्य कहा जा रहा है। आपको एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि ये जो दमनच नृत्य है कब किया जाता है, तो इसको विवाह के अवसर पर किया जाता है। तो इसको आप ऐसे याद रखिएगा, अधिकतर जब विवाह होता है, शादी होती है तो काफ़ी एक्साइटमेंट होता है, कजिन्स में, सब पूरे परिवार में ही काफ़ी एक्साइटमेंट होता है। तो वैसे करके आप याद रख सकते हैं कि हाँ, भयानक नृत्य इतना ज़्यादा भयानक कर दे रहे हैं, इतना ज़्यादा डांस कर दे रहे हैं। तो पहली चीज़ तो दमनच कब किया जाता है, विवाह के अवसर पर किया जाता है। उसके अलावा इतना दम लगाकर डांस कर रहे हैं कि इसको भयानक नृत्य भी घोषित कर दिया गया है। तो ये चीज़ आपको अच्छी तरीके से याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। और फॉर एग्जांपल आपको नहीं याद रहा कि दमनच किस में डांस करते हैं, मतलब कौन से जनजाति वाले करते हैं, तो आप यही याद रखिएगा, पहाड़ी कोरवा, ठीक है, कोरवा कार, ठीक है, कार से मैं हमेशा रिलेट करवाती हूँ ना, तो कार कभी आप देखेंगे विवाह वगैरह में यूज़ होता है, और अगर किसी के पास कार है तो उसमें ज़्यादा दम है, ऐसा मान सकते हैं। दम कहने का सेंस कि थोड़ा पावरफुल है। जैसे भी हो आपको बस सारी चीज़ें एक दूसरे से रिलेट करके याद रखनी है, चाहे वो एमसीक्यू हो, चाहे वो आपका मेंस का पेपर हो, किसी में भी आपको लिखना है जनजातियों के बारे में तो आपको सारी चीज़ें एक दूसरे से रिलेट करके याद रखनी चाहिए। सबसे पहले फिर अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट मयारी, इनकी जो पंचायत होती है एक जाति पंचायत हो गई और एक गांव की जो पंचायत है नॉर्मली, तो पंचायत को यहाँ पर मयारी कहते हैं। तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं कि जैसे, ठीक है, कोरवा से आपको हमेशा कार कार ही दिमाग में आना चाहिए, तो यारी, ठीक है, अगर दोस्त यार हैं तो सबको क्या है, साथ में जाना है तो कार तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है, ऐसे करके आप याद रख सकते हैं मयारी। और तोलादार को ऐसे याद रख सकते हैं कि जैसे जाति पंचायत का मुखिया है। तो इनका काम क्या है कि जैसे कुछ डिसीजन सुनाना है तो क्या है, सच और झूठ का तोल मोल करेंगे और उसके बाद अपना न्याय जो है वो सुनाएंगे, ठीक है। तोलादार जैसे ही आएगा ना, किसको तोलादार कहते हैं, तो ये क्या बोलते हैं, कोरवा। कोरवा से वैसे भी कार है तो इनको आपको थोड़ा सा ऊपर समझना है, ठाट बाट वाले समझना है, ऐसे करके तोलादार, इनके पास दस तोला सोना है, ऐसे करके आप समझ सकते हैं। इनको थोड़ा सा रिच आप ट्रीट कर लीजिए, समझ लीजिए। उसके अलावा फिर देखिए यहाँ पर विशेष पिछड़ी जनजाति, इनका जो विकास प्राधिकरण है ये कहाँ है, ये अंबिकापुर में है। आप अधिकतर देखेंगे अगर, अ, नॉर्थ साइड के है तो वहाँ पे अंबिकापुर ही आपको लेना है, ठीक है, तो उसको आप याद रखिएगा अंबिकापुर। और साउथ का रहता है तो जनरली जगदलपुर हो जाता है, और जहाँ पर उनका ज़्यादातर निवास है। तो ये अंबिकापुर कोरबा तो आपको याद आ जाएगा कि ये अंबिकापुर ही एरिया है। उसके अलावा इसमें इनमें जो मृतक संस्कार होता है तो उसको क्या है, नवाधानी कहा जाता है, नव नवाधानी। तो इसको आप कैसे याद रखेंगे, इसको आप ऐसे याद रखिएगा कि जैसे कार है, नई नई कार है, ठीक है, बहुत ज़्यादा धन आ गया है तो नई नई कार ले रहे हैं, ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर कुमारी भात जो इनका, ठीक है, क्रियाकर्म होता है उसको कुमारी भात कहते हैं। तो इसको आप कैसे याद रख सकते हैं, तो इसको आप ऐसा सोचिएगा कि आ, न्यू कार लिए हैं तो पार्टी तो देना ही पड़ेगा, ठीक है, फ्रेंड्स को अगर आप पार्टी नहीं देंगे तो ऐसे कैसे चलेगा। तो वैसे करके आप याद रख सकते हैं कि कुमारी भात तो कौन बहुत ठाट बाट से रहता है वही ये सब, ठीक है, ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज कर पाएगा। तो ये पहाड़ी कोरवा वाले, ऐसे करके आप इसको याद रखिएगा। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी जनजातियां हैं, कंफ्यूजन होता है, इसीलिए आपको मैं साथ-साथ में चीज़ें मेमोराइज़ करवा रही हूँ, जिससे कि आपको, अ, लॉन्ग टर्म में फिर कंफ्यूजन नहीं होगा। उसके अलावा इसमें दो चीज़ें आपको और याद रखनी है। इनके मृतक वाले में याद रखिएगा ना कि जैसे अगर मान लीजिए किसी की डेथ हो जाती है तो उस झोपड़ी को नष्ट कर दिया जाता है, ठीक है, ये इनका एक ट्रेडिशन है कि उस झोपड़ी को फिर ये नष्ट कर देंगे। उसके अलावा जैसे कि, अ, डिलीवरी होती है फीमेल्स की तो उसके लिए एक अलग से, ठीक है, बनाया जाता है झोपड़ी जिसको कि कुंबा कहते हैं, तो उसको याद रखिएगा कुंबा। और उसके अलावा ये जो जनजाति वाले हैं पहाड़ी कोरवा, वो मचान बना करके रहते हैं, कहाँ पर, पेड़ों के ऊपर। ये भी चीज़ आपको पूछा जाता है कि कौन पेड़ों पर रहते हैं, तो आप सोच लीजिएगा कौन है, पहाड़ी दिहाड़ी, तो ऐसे करके फिर ये आपको याद आ जाएगा। मचान से आप मकान जैसा, तो आपको ये याद आ जाना चाहिए, ठीक है। इस प्रकार से जितना भी हम लोगों ने पढ़ा है वो आपको याद रखना है। उसके अलावा जैसे कि, अ, ये अगर सिर्फ पहाड़ी कोरवा पूछा गया तब आप वहाँ पे अंबिकापुर लेंगे प्राधिकरण, लेकिन अगर पहाड़ी कोरवा प्लस बिरहोर आ जाएगा, ठीक है, बिरहोर आप जानते हैं कि ये कहाँ रहते हैं, जशपुर प्लस रायगढ़। तो आपको दोनों का ओवरलैपिंग पता चल जाएगा। पहाड़ी कोरवा कहाँ रहते हैं, तो ये अंबिकापुर, बलरामपुर, जशपुर, कोरबा, और इनका है बलरामपुर, सॉरी ये जशपुर एंड रायगढ़। तो दोनों में ओवरलैप कौन सा कर रहा है, जशपुर कर रहा है। तो इन दोनों का मिला करके जो विकास प्राधिकरण है वो जशपुर में है। ये चीज़ भी आप याद रखिएगा। सिर्फ पहाड़ी कोरवा पूछा जाएगा तो आप अंबिकापुर बोलेंगे, और अगर आपको जशपुर का मतलब इन दोनों का मिलाकर पूछा जाएगा तो आपको जशपुर करना है। ठीक है, इतनी चीज़ें आप इनके बारे में अच्छे से याद रखिएगा। सिस्टमेटिक नोट आपको चाहिए तो आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा, या फिर आप वीडियो के साथ साथ भी नोट्स बना सकते हैं। फटाफट से मैं आपको क्वेश्चन ऑफ द डे दे देती हूँ, जिससे कि ये पता चलेगा किसने किसने लेक्चर ध्यान से सुना है और किसको किसको आंसर पता है। पहला क्वेश्चन आपको बताना है कि पहाड़ी कोरवा के की देवी देवता जो भी हैं, ठीक है, तो वो आपको बताना है पहली चीज़। उसके बाद दूसरी चीज़ आप बताएंगे इनके का जो ड्रिंक होता है, ठीक है, उसके अलावा ड्रिंक, ड्रिंक बता देंगे। उसके बाद तीसरी चीज़ आप ये बताएंगे कि इनमें जो आग से दाग बनाते हैं, ठीक है, दाग निशान बनाया जाता है, वो क्या कहलाता है। तो ये तीन क्वेश्चन का आंसर आप comment सेक्शन में दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट जो लेक्चर आएगा उसमें हम कमार जनजाति के बारे में पढ़ेंगे। अ, ये जो सीजी जनजाति का है इसका लेक्चर सीरीज़ जो आपको कंटिन्यूअसली डेली 9 पीएम है इसकी टाइमिंग, ठीक है, आप डेली 9 पीएम पर चेक कर लिया करिए, क्योंकि लिंक हो सकता है सेंड हो ना हो, लेकिन आप 9 पीएम पर डेली आप देख लीजिएगा लेक्चर्स। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम कमार जनजाति के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद आप सभी को।